Java programming tutorial video number 23 में आप सभी का स्वागत है। और आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कुछ बेसिक क्वेश्चन, कुछ बेसिक interview questions हैं java से रिलेटेड जो कि बहुत ही इंपॉर्टेंट होते हैं। और जनरली ये क्वेश्चन ऐसे होते हैं कि हम इनको इग्नोर कर देते हैं, हमें लगता है कि शायद interview में इतना बेसिक क्वेश्चन पूछा ही नहीं जाएगा, राइट। तो ये क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है आप सभी के लिए। तो चलते हैं इस क्वेश्चन की तरफ, क्या है ये क्वेश्चन और इन क्वेश्चन को हम आपके सामने यहाँ पर दिखा रहे हैं। तो हमारा जो पहला क्वेश्चन आता है, जैसे कि कभी आपसे पूछ लेगा कि list of three type of Java application, ठीक है। तो तीन तरह के java एप्लीकेशन क्या हो सकते हैं भाई, एक तो विंडो वाला हो गया, एक वेब वाला हो गया और दूसरा मोबाइल वाला हो गया। तो ये तीन तरह के एप्लीकेशन हो गए, या फिर इंटरप्राइज एप्लीकेशन, ठीक है। तो ये आप देख सकते हो। तो हम यहाँ पर सिर्फ हम क्वेश्चन डिस्कस कर रहे हैं कि क्या इस तरह के क्वेश्चंस बनेंगे। तो अगर आपने java पढ़ रखी है तो थोड़ा बहुत आपको यहाँ पे आइडिया हो जाएगा कि क्या है ये बेसिक क्वेश्चन। अगर नहीं हो रहे हैं तो ये क्वेश्चन आप नोट डाउन कर लो और ये आपके आने वाले interview में आपकी बहुत हेल्प करेंगे। अगला जो क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर टू कह रहा है व्हाट इज एपलेट। तो देखो सिंपली अगर आपने कोर java पढ़ा है तो डेफिनेटली आपने एपलेट के बारे में सिर्फ थोड़ा सा इंट्रोडक्शन ही पढ़ा होगा, पर जनरली एपलेट से रिलेटेड भी क्वेश्चन लोग पूछ देते हैं। तो फॉर योर इन्फॉर्मेशन कि आपको कितना पता है एपलेट के बारे में, ठीक है। कोडिंग नहीं किया आपने इसमें, अच्छी बात है, पर पता कितना है, है क्या एग्जैक्टली है, उसके बारे में कुछ कुछ पता है या नहीं, ठीक है। तो वो चीज़ एक बार आप गूगल करना इस पर। And then question number third, how do applet differ from application program. तो एपलेट क्या डिफरेंट अदर एप्लीकेशन से कैसे डिफरेंट है वो आपको बताना पड़ेगा। एक्सप्लेन करो द एडवांटेज ऑफ सर्वलेट। तो वैसे ही सर्वलेट भी एक तरह का प्रोग्राम है, तो वो भी आपको देखना पड़ेगा, ठीक है। And then question number fifth क्या रहा है, what are the component of Java architecture. तो अभी अभी कुछ वीडियो आई थी इससे पहले, तो जिसमें मैंने कि आर्किटेक्चर के बारे में कुछ चीज़ें बताई थी, तो वो आप वहाँ पर बता सकते हो उसके बारे में। Then five J D K tools जो हैं, जो भी फाइव जे डी के टूल्स हैं वो आपको यहाँ पे क्या करना पड़ेंगे, इन यहाँ पे बताने पड़ेंगे कि वो कौन कौन से टूल थे। जैसे कि प्रीवियस वीडियो में मैंने बात किया था कुछ जे डी के टूल्स के बारे में, जैसे कि Java C, Java J D B, R M I, ठीक है, जार फाइल्स, एपलेट व्यूअर, तो ये इस तरह की चीज़ें होती थी। देन यहाँ पर एक इस तरह के क्वेश्चन मिल जाएगा कि डिस्क्राइब विथ फ्लो चार्ट के साथ आपको डिस्क्राइब करना है कि how various tools are used in application development, एक ये हो गया। And then second is how various tool are used in applet development. तो वो एप्लीकेशन डेवलपमेंट में कैसे होगा और एपलेट डेवलपमेंट में कैसे होगा, तो इन दोनों चीज़ को आपको यहाँ पे बताना है। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि what are the package available in Java application programming interface. अब आपको पैकेज के बारे में बताना है कि वो कौन कौन से पैकेज हैं जो कि यहाँ पे यूज़ किए जाते हैं। तो जैसे कि अगर आपने वो वीडियो देखा होगा java स्टैंडर्ड लाइब्रेरी का, तो जिसमें मैंने आप बताया था कि java java लैंग्वेज होता है, java डॉट यूटिलिटी होता है, Java dot input output, Java dot applet होता है, java डॉट नेट होता है, तो इस तरह के पैकेज इसमें शामिल होते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है describe the steps involve in JDK installation. तो अगर आपने जेडीके इंस्टॉल किया है तो उसका इंस्टॉलेशन कैसे होता है, क्या-क्या स्टेप्स होते हैं, वो सारे स्टेप्स को आपको इसमें मेंशन करना पड़ेगा, ठीक है। तो जब आप इंस्टॉल करते हो उस टाइम पे आप थोड़ा सा केयरफुली एक बार चीज़ों को देख लेना कि हाँ कैसे होता है, तो वहाँ पे आप इसको चीज़ को आसानी से समझ सकते हो, समझ सकते हो, ठीक है, कि इंस्टॉलेशन में क्या-क्या स्टेप्स होते हैं। क्वेश्चन नंबर 10 कह रहा है कि explain step involve during the application development in Java. तो java का जब भी आप कोई एप्लीकेशन बनाते हो तो उसमें एक डेवलपमेंट उसका स्टार्टिंग से एंडिंग तक क्या-क्या स्टेप्स होते हैं। जैसे कि अगर सिंपल हम बात करें कि किसी ऐप, java प्रोग्राम का एग्जीक्यूशन कैसे होता है, पहले सोर्स कोड लिखोगे, फिर उसे कंपाइल करोगे, बाइट कोड मिलेगा, फिर जेवीएम का काम आएगा, ठीक है। तो इस तरह का जो भी सारा प्रोसेस होता है वो आप बता सकते हो। एंड द लास्ट क्वेश्चन हमारा है कि Java is called interactive web language, तो इसे इंटरेक्टिव वेब लैंग्वेज क्यों कहते हैं और इसके पीछे का रीज़न क्या है, ये आपको बताना पड़ेगा। तो इस तरीके के बहुत सारे क्वेश्चंस होते हैं जो कि हैं तो बहुत ही बेसिक से क्वेश्चन, पर कई बार हम इनके बारे में सोचना भूल जाते हैं और अक्सर इंटरव्यू स्टार्ट करता है इन्हीं बेसिक क्वेश्चन से स्टार्ट करता है, और तब जब वो उसे लगता है कि भाई इसके बेसिक में ही थोड़ा सा प्रॉब्लम है तो एडवांस के क्वेश्चन हम इससे क्या ही पूछें, ठीक है। तो आई होप कि ये क्वेश्चन आपके लिए काफ़ी हेल्पफुल होंगे। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो आपको क्या करना है, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लेना है और आपको जितने भी हमारे सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म हैं वहाँ पर आप हमें ज़रूर फॉलो करें, खास करके टेलीग्राम। टेलीग्राम बहुत इंपॉर्टेंट है, उसका लिंक डिस्क्रिप्शन में होगा, आप जाके वहाँ पर फॉलो कर लेना, क्योंकि वहाँ पर मैं सोर्स कोड, नोट्स और भी बहुत सारी चीज़ें प्रोवाइड करता रहता हूँ। तो मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए guys take care, bye bye.